हेलो नमस्ते साथियोर। स्वागाच शत्वाले हम्रो चैनल नेपाल इंजिनेर्स लुक्षरा सलुशन मां। आजा को वीडियो मामा सब इंजिनेर को मोडेल केस्चन लियर उपस्थित भयको छू। जुनकी सिभील सेंट्रल लेफल को ळागी चाहेんなкам को लागी ध्यरेने इंपर्टेंट्ट्टों साथ साथे प्रदेश लोक्षभा को लागी पनी। अपलोट गरी, इस्ता मोडेल केश्चन पचास अटा भाँदा बाडी अपलोट भैश चोछ यदो हेरनु भाया छहीन बने नाया हुनुन सबने त्यो वीडियो अरू पनी प्लेलिस्ट मा गर हेरनु अला धेरेने इंपोटेंट छ रत प्या रूक लागी डिटेल्ड एक्सप्लानेशन को साथ पनी तीस वटा वीडियो तीस वटा सेट जहें अपलोड गरेको छुँ एक देख लागी जहें ठेक लागी जहें जियाँगर ओर कुझा पता छा था offset अनि C मा शा to indicate the accuracy of the survey work अनि D मा शा to increase the out turn तेसको चाहिए सही उतर कुन हुन्छा, A को चाहिए सही उतर C हुन्छा to indicate the accuracy of the survey work तेसको लागी चाहिए check line provide गरिंछा और proof line in change surveying मा जुनकी essentially required हुन्छा अब क्वेस्चन नमर दू माशा, short offsets are measured with A माशा ordinary chain, B माशा an invert tape, C माशा metallic tape, D माशा steel tape short offsets are measured with दू को चाहिए सही उतर हुन्छा A, an ordinary chain अब क्वेस्चन नमर तीन मा केशा, diaphragm of surveying, diaphragm of surveying telescope is held inside A माशा eyepiece, B माशा telescope tube, B माशा objective, C माशा telescope tube at its midpoint, D माशा telescope at the end nearer the eye तीन को चाहिए सही उतर हुन्छा तपायको D, telescope at the end nearer the eyepiece जुनकी diaphragm of surveying telescope is held inside, telescope at the end nearer the eyepiece हुन्छा अब क्वेस्चन नमर चाहर मा केशा, the smaller horizontal angle between the true meridian and a survey line is known as A माशा declination, B माशा bearing, C माशा azimuth, D माशा deep the smaller horizontal angle between true meridian and survey line कुन हुन्छा, 4 को चाहिए सही उतर हुन्छा तपायको C, azimuth यो चाहिए तपायरो को SRI तपाय पुझना सकन हुन्छा, जुनकी true meridian जस्तो की तपायको 270 degree, 75 degree मानो आयो है न 225 degree याथ 255 degree जती पनी आयो है न अब त्यो चाहिए अब ऐन्था सर्वे लैन सर्वे लैन, संग बनाया को चाहिए यो चाहिए सर्वे लैन, 90 degree यहाँ बाटे शरी clockwise measure गरीन्छा रो यो चाहिए यो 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 लैन true meridian line 90 degree संग जुन बनाया को उन्छा एंगल तेसला चाहे अजुमूथ बन्छा C चाहे सही उतर उन्छा दा स्मालर होरीजन्टल एंगल बेट्वीन दा true meridian and a survey line is known as azimuth अब क्वेश्चन नमर पांच मा के छा inhaling of fly ash over a long period causes a माश सिलिकोसिस b माश फाइब्रोसिस अफ लंग c माश ब्रॉनकाइटिस अनी d माश अलफ देवब तो 5 को चाहे सही उतर हुन्छा तपैको d हुन्छा 5 को सही उतर अलफ देवब inhaling of fly ash over a long period causes यो जो हुनो सक्षा अब क्वेश्चन नमर छा मा के छा the weight of one cubic meter of brick earth is about weight of one cubic meter brick earth को चाहे weight चाहे कती हुन्छा a माश सा 1200 kg b माश सा 1500 kg c माश सा 1800 kg अनी d माश सा 2000 kg तो 6 को धेरेने important question छा s को चाहे सही उतर 1800 kg हुन्छा अब क्वेश्चन नमर चाहे साथ मा के छा in a rock calcium carbonate predominates state weather it is a माश सिलिस्यास रोग b माश आर्गिलेस्यास रोग c माश कलकारियस रोग d माश नन अफ देवब in a rock calcium carbonate predominates state weather it is साथ को चाहे सही उतर उन्छा तपैको c कलकारियस रोग in a rock calcium carbonate predominates state weather it is कलकारियस रोग अब क्विस्चन नमर आठ मा के छा stainless steel contents a माश 18% of chromium and 8% nickel b माश 8% chromium and 18% nickel c माश 12% chromium and 36% nickel अनि d माश रोग 56% chromium and 12% nickel तो आठ को चाहे सही उतर कुम उन्छा आठ को चाहे उतर अ हुन्छा 18% chromium or 8% nickel हुन्छा जुनकी stainless steel माश चाहे specification माश आठ हारा पर्सेंट chromium रह पर्सेंड nickel अब कुस्चन नमर 9 मा केशा, the unit of moment of inertia of mass r, moment of inertia को चाहिए unit कुन हुन्छा, 9 को चाहिए सही उतर हुन्छा, तपाइको b, 9 को सही उतर b हुन्छा, moment of inertia को kg per meter square हुन्छा, kg per meter square अब कुस्चन नमर 10 मा केशा, कुस्चन नमर 10 मा चाहिए, the maximum stress produced in a bar of tapering section is at, maximum stress produced in a bar of tapering section is at, A मा सा smaller, B मा सा larger, C मा सा middle, तपाइको b, 10 को चाहिए सही उतर हुन्छा, A, smaller ind मा चाहिए, the maximum stress produced in a bar of tapering section is at, a smaller ind, अब कुस्चन नमर 11 मा चाहिए, deflection of the free ind of a cantilever beam subjected to a concentrated load at the middle is, is, is a span is given by deflection, सोधे को चाहिए, cantilever beam मा, free ind मा, subjected to a concentrated load, middle मा लागे को चाहिए, त्यो अबस्थामा deflection कती हुन्छा, त्येकारा को चाहिए, सही उतर हुन्छा, C, PLQ by 24EI, अब कुस्चन नमर 12 मा केचा, a wire is said to be narrow, crested wire, if the width of the crest of the wire is, is kati उन्छा, a wire is said to be narrow, crested wire, if the width of the crest of the wire is, a माशा इकल to b माशा, less than c माशा, more than d माशा, none, त्यो थर्टिन को चाहिए, सही उतर कुन्छा, 13 को शही उतर B उंचा less than half the height of the water above the wear crest question number 14 माशा the tendency of a liquid surface to contract is due to the following property tendency of a liquid surface to contract is due to the following property A माशा cohesion B माशा adhesion C माशा viscosity D माशा surface tension 14 को शही उतर उंचा तवयको D surface tension the tendency of a liquid surface to contract is due to the following property surface tension उंचा अबा question number 15 माशा the coefficient of discharge for an external mouthpiece is coefficient of discharge for an external mouthpiece is कती उंचा coefficient of discharge 15 को शही उतर हुंचा तवयको D 0.855 अबा question number 16 माशा the value of coefficient of velocity the value of coefficient of velocity for a sharp edge orifice A माशा decreases B माशा increases C माशा the value of coefficient of velocity for a sharp edge of orifice dot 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 with the head of water कती हुंचा increases हुंचा की decreases Soura को शही उतर हुंचा increases with the head of water यादी increase भाए बने तेसको velocity पने increase हुंचा अबा question number 17 माशा head head संगा चाहे head संगा velocity को चाहे directly proportional अबा question number 17 माशा hydrometer reading are corrected for A माशा temperature correction B माशा minicious correction अनि C माशा dispersing agent correction D माशा temperature minicious and despairing agent correction ता सत्र को चाहे शही उतर हुंचा D temperature minicious and despairing agent correction अबा question number 8 माशा अबा if the natural water content of a soil lies between its liquid limit and plastic limit the soil mass is said to be A माशा liquid state B माशा plastic state C माशा semi-solid state T माशा solid state यो चाहे utter burger limit को जुन graph छो त्यो बाट त्यो बाट त्यो ने clear liquid limit plastic limit semi-solid and solid state तठारा को चाहे सही उतर कुन हुंचा अठारा को चाहे सही उतर B हुंचा plastic limit यो भने को चा liquid plastic limit को बीच को चाहे प्लास्टिक एस्टेट को चाहे प्लास्टिक एस्टेट को स्वैल भनें छा अब यो चाहे यह चाहे यह चाहे यह चाहे लिक्विड लिमिट यह चाहे लिक्विड लिमिट प्लास्टिक लिमिट अनि यो सेमिसोलिड ए स्टेट जैंहें हुन्छा स्वो अलिक्की द्यूमीट को बीच को स्वयल जुन्छद चैने टैलों जौन्छ जुन चैने स्वाइल टांसपोर्टेड भाय तैलोस को बारे माच है 19 गलकालोस पनि होदाखिरी तर्मापनि ग्राविटेशनल फोर्ष ने लगाउनों उला खता हना वार्टर्ण के लेजुदेंगे स्पेस्पिक ग्राविटी आप सैंड इप्रोप्सिमेटली स्पेस्पिक ग्राविटी आप सैंड कती हुन्षा स्पेस्पिक ग्राविटी आप सैंड इप्रोप्सिमेटली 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 स्पेस्पिक ग्राविटी आप स केश in monolithically with the slab a मा शा act as a i-beam b मा शा act as a t-beam c मा शा act as a l-beam तो 21 को चाहिं सही उतर हुन्षा तवय को b 21 को सही उतर act as a t-beam जुनकी beam रा slab को बीच मा शाहिं monolithically joint भा को हुन्षा as a t-beam question no.9 मा केश still is very strong a मा शा in tension b मा शा in compression c मा शा act neutral axis d मा शा act extreme fiber 22 को चाहिं सही उतर हुन्षा a 22 को still is very strong in tension 22 को a भयो अब तैस मा केश 23 मा इन under reinforced singly reinforced beam under reinforced को कुरा गरे गो सहे concrete crosses at its maximum strength that is concrete crosses at its maximum strength that is a मा शा 0.35% b मा शा 0.30% c मा शा 0.25% d मा शा 0.20% 23 को चाहिं सही उतर हुन्षा a 23 को 0.35% ऑन आ इन under reinforced singly reinforced beam booklet crosses at its maximum strength that is 0.35% question number twenty four शाँ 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 चाहिं सही उतर हैs बड़ बड़ सही auch के मा शा मा शाँक suffakt FIXtinट Bमाश burgशden C मा वीशफła 26 को लड़ सही इन मा मूशबผल thinks परोण शाँ development RCC Cantiliver Beam is based on the resultant force at 24 को जैशे उतर होंश ए, fixed end. The design of RCC Cantiliver Beam is based on the resultant force at fixed end. Our question number 25 में केशा, the strength of concrete, the strength of concrete made with angular aggregate and rounded aggregate is practically same at the water-cement ratio आप A माँचा 4, B माँचा 0.48, 0.4, 0.48, 0.55, 0.65 तो श्रेंथ अब कॉंक्रीट मेड विछ एंगुलर एग्रिगेट और रोंड एग्रिगेट को लागी वाटर श्रिमेंट राइचियो कती हुनु पर शा एंगुलर रोंड एग्रिगेट को लागी 25 को जाए सही उतर हुन्छा D 0.65 और याशको चाहिए राखिने चाहिए 0.42, मिनिमाम चाहिए 0.4 रोंड एग्रिगेट को लागी आर को लाइच आरका हुन्छ एग्रिगेट को लागेट को लागी